कि दिल्ली में जहां पे UK का हाई कमिश्नर रहता है उसके घर के बिल्कुल सामने एक पब्लिक टॉयलेट बनाने की पेशकश करी गई है।
तब उनको दिमाग में ठीक आएगा टिट फॉर टैट अप्रोच से कि भाई कैसा लगता है जब एक दूसरा मुल्क एक प्लेटफॉर्म देता है आपके खिलाफ एक सेसेशन के मूवमेंट को।
लोगों को यह बोला गया कि भाई अगर किसी को बाथरूम जाना है, लघु शंका या दीर्घ शंका निवारण हेतु किसी को अगर जाना है तो दिल्ली में सबसे अच्छी जगह है UK हाई कमिश्नर के घर के सामने। अच्छा, इससे क्या हुआ है कि जो UK की गवर्नमेंट है वो परेशान हो गई, कह रहा है साहब सिक्योरिटी,
हारून साहब, हमें अभी जून तक तकरीबन चार इशारिया एक अरब डॉलर के कर्जे वापस करने हैं तीस जून तक।
he will go somewhere in India and he will be arrested on arrival.
मैंने भी कोशिश की थी, ज़ैद हामिद साहब को मैंने अप्रोच किया कि मैं आपका इंटरव्यू करना चाहता हूँ, तो उन्होंने फौरन इनकार कर दिया।
सर मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, मैंने भी उनको बुलाया था और मैं उनको चाह रही थी मेजर Gaurav Arya के साथ बिठाना, लेकिन हुआ ये कि वो जाहिर है मेजर साहब का नाम सुन के वो नौ दो ग्यारह हो गए।
अच्छा।
टाइट कर देंगे तुम्हें बेटा, तुम्हारी चूड़ियां कसना शुरू कर दी Modi जी ने। अब तुम ऐसी ऐसी नजारे देखो। ब्रिटिश जो ऑनवॉय है India में, ठीक है, एक पब्लिक टॉयलेट उसके घर के आगे बनाती है। क्या कैसी कैसी चीजें होती हैं। A public toilet has been considered necessary in the vicinity of UK High Commissioner's residence in downtown Delhi, but the UK government has resisted this on security grounds. अच्छा, बेसिकली क्या है कि दिल्ली में जहां पे UK का हाई कमिश्नर रहता है उसके घर के बिल्कुल सामने एक पब्लिक टॉयलेट बनाने की पेशकश करी गई है कि लोगों को यह बोला गया कि भाई अगर किसी को बाथरूम जाना है, लघु शंका या दीर्घ शंका निवारण हेतु किसी को अगर जाना है तो दिल्ली में सबसे अच्छी जगह है UK हाई कमिश्नर के घर के सामने। अच्छा, इससे क्या हुआ है कि जो UK की गवर्नमेंट है वो परेशान हो गई, कह रहा है साहब सिक्योरिटी, सिक्योरिटी का मामला हो जाएगा, यहां पे तो कोई भी उसको अटैक कर सकता है, घर के सामने भीड़ लगी रहेगी, घर के सामने भीड़ लगी रहेगी, आप पब्लिक टॉयलेट कैसे बना सकते हो उसके घर के सामने? अच्छा बेटा, हमारे हाई कमीशन पे तुम इन पागल भेड़िया खालिस्तानियों से अटैक करवाओ, ठीक है, और जो तुम्हारा वो क्या नाम है साजिद जावेद या जो भी उसका नाम है जो लंदन का जो तुम्हारा मेयर है वो अटैक करवाए, वो ठीक है, और अगर इंडियंस को कहीं जाना हो तो वो तुम्हारी सिक्योरिटी पे खतरा है, नहीं बेटा जाएंगे तो वहीं तुम्हारे घर के पास, तुम्हें बहुत चुल है, अब जाएंगे बेटा तुम्हारे घर के पास जाएंगे और वहीं पे करके आएंगे। मैं तो कह रहा हूं बहुत बढ़िया कदम जिसने भी लिया है, बहुत बढ़िया बनाओ। मैं तो कह रहा हूं टॉयलेट का मॉल टाइप का बनाओ उसके घर के सामने।
सर ज़ैद हामिद साहब तो दिल्ली में भी झंडा लगाने वाले हैं, वो तो गज़वा हिंद भी करने वाले हैं, अब उनका क्या इंसान भरोसा करे? वो तो चाहते हैं हर तरफ लड़ाई झगड़ा है।
जी, उनका वजाहत एस खान ने बड़ा
जी।
उनका एक इंटरव्यू किया था वजाहत एस खान ने, तो उसमें उन्होंने ये पूछा था उनसे कि फर्ज करें यार अब दिल्ली में आपने कब्जा कर लिया और आज संडे है, कल मंडे है और कल दफ्तर खुलेंगे, तो मैं एक हिंदू हूँ, आपसे ज्यादा पढ़ा लिखा हूँ, ज्यादा एडवांस्ड हूँ, मेरे लिए क्या हुक्म है, क्या करेंगे आप मेरे साथ?
हम्म।
तो फिर वो आए बाएं शाएं कर रहे थे।
तो मैंने भी कोशिश की थी, ज़ैद हामिद साहब को मैंने अप्रोच किया कि मैं आपका इंटरव्यू करना चाहता हूँ, तो उन्होंने फ़ौरन इनकार कर दिया। फिर मैंने कहा सर इस तरह ना करें, मेरा दिल ना तोड़ें, मुझे बड़ा शौक है आपसे बात करने का, आपसे सीखने का। फिर कहते हैं अच्छा मुझे कोई अपना इंटरव्यू भेजो, वो मैंने भेजा तो फिर उन्होंने पक्का जवाब दे दिया।
हुँ। सर मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, मैंने भी उनको बुलाया था और मैं उनको चाह रही थी मेजर Gaurav Arya के साथ बिठाना। मैं कहा इन दोनों को लड़ा दूँगी, मैं बीच में बीच में बैठ के पॉपकॉर्न खाऊँगी।
ठीक,
लेकिन हुआ ये कि वो ज़ाहिर है मेजर साहब का नाम सुन के वो 9 2 11 हो गए, उसके बाद से मुझे कभी दिखाई नहीं दिए।
अच्छा,
तो उन्होंने फिर
नहीं तो ये तो बड़ा अच्छा मौका था उनके पास एक हिंदू को शिकस्त देने का।
हाँ। लेकिन वो मेजर साहब को भी अच्छे से जानते होंगे तो इसलिए उनको पता होगा कि अगला जो है वो उनको क्या जवाब देगा, तो इस वजह से शायद वो माने नहीं। मैंने काफ़ी कोशिश की उनको, लेकिन ये कि नहीं वो बिल्कुल तैयार नहीं हुए। तो ख़ैर नहीं, मेजर साहब से मेरी बात हुई थी, उन्होंने कहा ले आओ।
मेजर साहब had no objection to it.
मैंने कहा ठीक है।
That's good, that is very good.
<chuckles> लेकिन लेकिन ये कि ज़ाहिर है मेजर गौरव तो नहीं डर रहे थे ना, डर तो ये रहे थे वरना ये फेस करते ना आकर।
हाँ, हम्म, या
अगर कोई डरेगा नहीं अ, दूसरे से तो वो सामने आके सवालों के जवाब देने थे, लेकिन ख़ैर वो नहीं आए और उन्होंने साफ इनकार कर दिया।
हम्म,
तो ब ये तो ख़ैर उनका एक रहा है हमेशा से कि वो इसी किस्म की बात करते हैं और वो मतलब ये भी कहते हैं कि हम दिल्ली चले जाएँगे और दिल्ली की बातें करते रहते हैं ग़ज़वा-ए-हिंद की, जबकि इस वक़्त Pakistan को ज़रूरत है। सर आप समझते हैं इस वक़्त Pakistan को भारत हो चाहे अफ़गानिस्तान हो, दोनों बॉर्डर पे अमन चाहिए?
बिल्कुल, there is no question about that.
हुँ।
कि अमन जैसी क्या चीज है, हमें ईरान से, ईरान के साथ भी अमन चाहिए, अफगानिस्तान के साथ भी अमन चाहिए, हमें बांग्लादेश के साथ भी इंप्रूव करने चाहिए अपने रिलेशंस, और India के साथ ऑफ कोर्स व्हाई नॉट।